प्रिये विध्यार्तियों हिंदी क्लासेज में आपका स्वागत हैं हमारा विसे है विसेशन हम विसेशन की परिवासा विसेशन के भेद इन सभी से हम परीचित हो चुके थे आज हम पढ़ेंगे विसेशन का पहला भेद गुण वाचक विसेशन गुण वाचक विसेशन की ये परिवासा है वे शब्द जो किसी वैक्ति ववस्दू के रंग रूप गुण दोस आकार प्रिकार वे सभाम सम्हंदी विसेशता का बोध कराते हैं उन्हें गुण वाचक विसेशन कहते हैं ये निम्न उदारनों द्वारा समझा रखा है लाल दुपट्टा उड़ गया आपने परिवासा में पढ़ा होगा जब मैंने परिवासा आपको पढ़ाय थी जब आपने पढ़ा होगा तो हम विसेशन की परिवासा थी वे शब्द जो संग्यावे सर्वनाम की विसेशता वत लाते हैं उन्हें विसेशन कहते हैं तो यहां दुपट्टा संग्याव सब्द है यह गुण वाचक विसेशन का पहला उदारण है लाल दुपट्टा उड़ गया तो दुपट्टा यहां संग्याव शब्द है और लाल यहां इसकी विसेशता है तो यानि की दुपट्टा संग्याव है इस संग्या की विसेशता इस संग्या की विसेशता क्या है के यह लाल है एक तो इससे भी हम इस समस्या को दूर कर सकते हैं कि ये कौंग सा विसेसद है तो यहाँ पर भी दे रखा है रंग रूप तो मे आप रंग रूप के यहदार पर भी पता लगा सकते हैं और इसकी जो हमने परिवासा पड़ी थी कि ये संगयावे सर्मनां की विसेसदा बतलाते हैं वो विसेसद शब्द होते हैं तो यह यहाँ पर दुपट्टा संग्या है और लाल इसकी विशेस्ता है यानि कि यह दुपट्टे की विशेस्ता क्या है तो दुपट्टे की विशेस्ता है कि इसका रंग है जो लाल है तो यहाँ इस संग्या की विशेस्ता हुई लाल इसलिए हम कह सकते हैं कि यहाँ पर र लाल है तो लाल यानि की यहां पर रंग का बेद हो रहा है इसलिए हम कह सकते हैं कि लाल तो पट्टा उड़ गया गुण वाचक विशेशन का उधारण है दूसरा उधारण है लाल टोपी जा रही है यहां टोपी शब्द है वो संग्या है टोपी शब्द संग्या है और लाल इसकी विशेश्टा है यानि की इस संग्या की विशेश्टा क्या है कि यह लाल है तो टोपी की विशेश्टा यहां पर बताई जा रही है यानि की संग्या की विशेश्टा विशेश्टा यहां पर बताई जा रह हैं इसलिए हम कह सकते हैं कि ये दूसरा उदारण भी गोण वाचक विसेशन का है इसी तरीके से ये तीसरा है बगीचे में काला रीच नाच रहा है तो ये काला रीच काला रीच नाच रहा है तो ये रीच क्या है रीच यहां पर संग्या है और इसकी विश्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष है इस तरीके से हमने आज विस्तार पूर्बा किया विधिवद रूप से गुण वाचक विसिसर्ण का अध्यान किया है या कर लिया है आज के लिए इतना ही सेस कल पड़ेगे थेंक यू